जैए श्री कृष्ण भक्तो भक्तो मैं कैलाश पंडित सुपुत्र परम आदरनिय गुरुवर जोतिशाचारी है भागवत कथा वाचक पंडित सोहनलाल शर्मा जी मैं गुरु जी के आदेश से तथा भगवान परश्राम जी के आश्रिवात से आज भगवान विश्णु के छटे अवतार भगवान शी कृष्ण के द्वारा अपने सखा पार्थ को अर्जुन को दियेगे श्रीमत भगवत गीता के ज्यान के सार को आप सभी को सुनाने के लिए यहां उपस्थित हुआ हों भगवत शीमत भगवत गीता के अठारे अध्याय हैं मैं कैलाश पंडित एक एक करके सभी अध्यायों का सार आपके समक्ष भाव पूर्ण स्वर के साथ प्रस्तुत करूँगा मैं गीता सार को आरंब करूँ उससे पूरू करपया आप सभी हमारे इस चैनल को अधिक से अधिक संख्या में शेयर करके सब्सक्राइब कराएं जिससे सभी सनातन धर्म प्रेमियों के पास ये गीता सार पहुँच जाए और उन्हें धर्म लाब प्राप्त हो उनका कल्यान हो तो बोलिये भगवान श्री कृष्ण की जै ओम भगवते वासुदेवाइन नमहा बोलिये श्री कृष्ण महाराज की जै प्रिये भगतो श्रीमत भगवत कीता सार का नमा अत्याए आरंभ करते है श्री कृष्ण भगवान जी बोले हे अर्जुन तुम में ईवशा नहीं है इसलिए ये अती गुप्त शास्त्रिय ज्ञान और अनुभाव तुम से कहता हूँ इसे जानकर तुम्हारा अशुब नहीं होगा यज्ञान सब विध्याओं में श्रेष्ट तथा सब गोपनियों में गुप्त एवं परम पवित्र उत्तम प्रतेक्षफल वाला और धर्म युक्त है साधन करने में बड़ा सुगम और नश्ट नहीं होता हे पनंतप इस धर्म पर जो शद्धा नहीं रखते वे मुझे नहीं पाते और इस मृत्य-उ-युक्त संसार में बार-बार लोड़ते हैं मैं अव्यक्त हूँ और मैंने ही यह सब जगत प्रगट किया है सब प्लाणी मुझे में ही इस्थिर हैं किन्तो मैं उन में नहीं हूँ मुझ में सब भूत भी नहीं है मेरा यह इश्वरिय कर्म देखो मेरी ही आत्मा सब भूतों का पालन करती हुई भी नियत नहीं है जिस प्रकार सरवत्र बहने वाली महान वायू समस्त आकाश्व में व्यापत है उसी प्रकार सरवत्र भूत मुझ में है ऐसा समझो हे कौनते सभी जीव कल्ब के अंत में मेरी प्रकृती में आमिलते हैं और कल्ब के प्रारंब में उनको फिर उत्पन्य करता हूं अपनी प्रकृती का आश्च्रे लेकर उसके गुण्वे स्वभाव वाले समस्त भूत वर्ग को मैं बार-बार उत्पन्य करता हूं हे धनन्जे मेरे ये कर्म मुझे नहीं बांधते क्योंकि मैं उदासीन की तहें उनमें आसक्त नहीं हूं और इस्थिर हूं मैं अध्यक्ष होकर प्रकृती द्वारा चराचर जगत को उत्पन्य करता हूं हे कौनते इसी कर ये जगत बनता बिगड़ता रहता है मूर्ख लोग मेरे परम स्वरूप को नहीं जानते हैं मैं समस्त चराचर का स्वामी हूं जो मुझको मनुष्य जानकर मेरी अभेलना करते हैं उनकी आशा व्यर्थ, कर्म, निश्फल, ज्यान, निर्थक, चित, भरष्ट वे उस आसुरी शक्ती के वश में हैं जो मोह को उत्पन्य करती है हे पार्थ, विवेकी जन जो दैवी प्रकृती में इस्थित हैं वे मुझे संसार का आदी अविनाशी जानकर अनन्य मन से भसते हैं वे द्रडव्रती सदा बेरा किर्तन करते और भक्ती से उपासना करते हैं कोई एकत तुसे, कोई पर्थक तुसे और कोई मुझे अनेक रूप वाला अर्थात विश्व रूप मानकर उपासना करते हैं शोत यग मैं हूँ, इसमात यग मैं हूँ, पित्र यग मैं ही हूँ तथा ओशधी, मंत्र होम का साधन गरत, अगनी और होम भी मैं ही हूँ इस जगत का पिता माता, धारन करता पिता मह, जानने योग पतार्थ ओमकार, रिगवेद, सामवेद और यजुरवेद भी मैं ही हूँ गति, पालन करता, प्रग्य साक्षी, निवास स्थान, रक्षक, मित्र, उत्पन्य करने वाला, संघार कारक, आधार, प्रले स्थान, और अविनाशी बीज, मैं ही हूँ मैं सूर्य रूप से तपता हूँ, मैं ही वर्षा रोगता हूँ, मैं ही वर्षा करता हूँ तथा हे अर्जुन, मैं ही अम्रित और मित्यो भी हूँ, तथा सत और असत भी हूँ तीनों वेदों के ग्याता, सौम पीने वाले, पाप रहित, यग्यद्वारा मेरी पूजा करके स्वर्ग जाते हैं और इंद्र के पुन्य लोक में पहुचकर, स्वर्ग में देवताओं के योग्य, दिव्य सुख भोगते हैं वे उस विशाल स्वर्ग लोक में सुख भोग कर, पुन्य के क्षीन होने पर फिर मित्य लोक में आते हैं इस प्रकार, तीनों वेदों के यग्यादी धर्मों का पालन करने वाले भोग की इच्छा रखने वालों का आवा गमन होता रहता है जो अनन्य भाव से चिंतन करते हुए मेरी उपास्ता करते हैं उन नित्य योग्यों के योग, ख्षीम, अर्थात, इस्थान, भोजनात, च्छादन से इनकी में रक्षा करता हूं हे कौनते, जो दूसरे देवताओं के भक्त हैं और शद्धा से उन्हें पूझते हैं, वे भी मेरी ही पूझा करते हैं परंत, वे पूझन, विध, पूर्वक नहीं है सब यग्यों का भोगता और स्वामी मैं ही हूं जो मेरे इस व्रत को नहीं जानते हैं वे आवागमन से नहीं छूटते हैं देवताओं के पूझने वाले देव लोग को प्राप्त होते हैं पित्रों के पूझक पित्र लोग को पाते हैं यज्यादिकों के पुजारी यग लोग को जाते हैं और मेरा पूजन करने वाले मुझे प्राप्त होते हैं भक्ति से पत्र, पुष्प, फल या जल जो मुझे को अरपन करता है उस शुद्य अंत्यकरन वाले व्यक्ति के भक्ति से दिये हुए पदार्थ को मैं बड़ी प्रसन्यता से ग्रहन करता हूँ हे कौनते, जो तुम करते हो, खाते हो, वह सब मेरे अरपन करो ऐसा करने से कर्म बंधन रूप शुब अशुब फलों से मुक्ध हो जाओगे और सन्यास योग में युक्त होकर मुक्ति वे मुझको अवश्य पाओगे मैं समस्त भूत के समान हूँ, न कोई मुझे अप्रिय है, न प्रिय है जो कोई मुझको भक्ति से भसता है, वे मुझमे है और मैं उसमे हूँ यदि कोई दुराचारी भी हो और अनन्य भाव से मेरा भजन करे, उसको मैं साधू ही मानता हूँ क्योंकि उसने उत्तम मार्क ग्रहन किया है, वे शीग्र ही धर्मात्मा होता है, और चिरस्थाई शान्ती को पाता है हे कौनते यह निश्चित करके जानो कि मेरा भक्त कभी नाश को प्राप्त नहीं होता हे पार्त, मेरा आश्रे पाकर, नीच कुल में उत्त्पनिस्त्रियां, वैश्य और शुद्र भी उत्तम गती को पाते हैं फिर जो पुन्यवान भक्त, राजर्शी और ब्राह्मन हैं, उनकी तो बात ही क्या है अतह इस नाश्वान और दुख वरे संसार में, जन पाकर, तुम मेरा ही भजन करो, मुझ में ही मन लगा कर, मेरे भक्त बन जाओ फिर मेरी पूजा, और मुझे नमस्कार कर, मुझ में लो लगाए रखकर, मुझ में ही लीन हो जाओ बोले श्री कृष्ण भगवाने की जै बक्तो इती श्री श्रीमत भगवत गीता सार नवम अध्याय हरे नमः बोले श्री कृष्ण भगवाने की जै ओम नमः बगवते वासुदेवाय नमः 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 भग Kerry समक्तो नमः हरे नमः नमः वाद बगवाने की जै श्रीमत भगवाने की Patlone